इस मंदिर में तीन सोने के गुंबद हैं जिन्हें 1839 में पंजाब के महाराजा रणजीत सिंह ने लगवाया था। मंदिर मस्जिद के बीच एक कुआं है जिसे ज्ञानव्यापी कुआं कहा जाता है। ज्ञानवापी कुएं का जिक्र स्कंद पुराण में भी मिलता है। कहा जाता है कि मुगलों के आक्रमण के दौरान शिवलिंग को ज्ञानवापी कुएं में छिपा दिया गया था। तो आज के इस वीडियो में हम ज्ञानवापी से जुड़े इस पूरे विवाद को डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे। gyanvapi masjid बनने की कहानी जानने से पहले काशी विश्वनाथ मंदिर के टूटने की घटनाओं को समझते हैं। काशी विश्वनाथ मंदिर को पहली बार कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1194 में डिमोलिश किया। वो मोहम्मद गौरी का कमांडर था। करीब 100 साल बाद एक गुजराती बिजनेसमैन ने इस मंदिर को रिकंस्ट्रक्ट कराया। काशी विश्वनाथ मंदिर पर दूसरा हमला जौनपुर के सुल्तान महमूद शाह ने 1447 में करवाया था। मंदिर पूरी तरह ध्वस्त कर दिया था। 1585 में Akbar के नौ रत्नों में से एक राजा Todar Mal ने मंदिर को दोबारा रिकंस्ट्रक्ट कराया। 1642 में शाहजहां ने काशी विश्वनाथ मंदिर को डिमोलिश करने का ऑर्डर दे दिया। फिर हिंदुओं के भारी विरोध के बाद जो मेन मंदिर है उसको तो नहीं तोड़ा जा सका, लेकिन काशी के 63 छोटे बड़े मंदिरों को तोड़ दिया गया। 18 अप्रैल 1669 को Aurangzeb ने काशी विश्वनाथ मंदिर को तोड़ने का आदेश जारी किया। सितंबर 1669 में मंदिर तोड़ दिया गया और gyanvapi masjid बनाई गई। इसके करीब 111 साल बाद इंदौर की मराठा शासक अहिल्याबाई होलकर ने 1780 में मौजूदा काशी विश्वनाथ मंदिर का कंस्ट्रक्शन करवाया। वैसे माना जाता है कि 1669 में Aurangzeb ने काशी विश्वनाथ मंदिर का एक हिस्सा तोड़कर gyanvapi masjid बनाई थी। तो वहीं कुछ हिस्टोरियन कहते हैं कि फोर्टीन सेंचुरी में जौनपुर के सुल्तान ने मंदिर को तोड़कर gyanvapi masjid बनवाई। वहीं कुछ मान्यताओं के अनुसार Akbar ने 1585 में नए मजहब दीन इलाही के तहत विश्वनाथ मंदिर और gyanvapi masjid बनवाई थी। मस्जिद और विश्वनाथ मंदिर के बीच 10 फीट गहरा कुआं है जिसे ज्ञानव्यापी कहा जाता है। इस कुएं के नाम पर मस्जिद का नाम पड़ा। स्कंद पुराण में कहा गया है कि भगवान शिव ने खुद लिंगाभिषेक के लिए अपने त्रिशूल से ये कुआं बनाया था। शिव जी ने यहीं अपनी पत्नी पार्वती को ज्ञान दिया था, इसलिए इस जगह का नाम ज्ञानव्यापी या ज्ञान का कुआं पड़ गया। और यह भी मान्यता है कि कुआं सीधे पौराणिक काल से जुड़ता है। gyanvapi masjid हिंदू और मुस्लिम आर्किटेक्चर का मिक्सचर है। मस्जिद के गुंबद के नीचे मंदिर के स्ट्रक्चर जैसी दीवार नजर आती है। वैसे माना जाता है कि ये विश्वनाथ मंदिर का हिस्सा है, इसे Aurangzeb ने तोड़वा दिया था।
gyanvapi masjid का एंट्रेंस भी ताजमहल की तरह ही बनाया गया है। मंदिर मस्जिद को लेकर कई बार विवाद हुआ है, लेकिन ये विवाद आजादी से पहले का है। काशी विश्वनाथ मंदिर वाराणसी में गंगा नदी के किनारे सिचुएटेड है। काशी विश्वनाथ मंदिर और gyanvapi masjid आपस में सटी हुई है, लेकिन यहाँ आने जाने के रास्ते अलग हैं। मुख्य मंदिर के आसपास काल भैरव, विष्णु भगवान, गणेश, पार्वती के छोटे-छोटे मंदिर हैं और विवाद gyanvapi masjid प्रमाइसिस में श्रृंगार गौरी और बाकी देवी देवताओं की रोजाना पूजा अर्चना को लेकर के है। आजादी के बाद 1959 में हिंदू महासभा ने महाशिवरात्रि के अवसर पर मस्जिद के पवेलियन में रुद्राभिषेक करवाया। लॉ एंड ऑर्डर डिस्टर्ब करने के लिए उनके दो वर्कर को छह महीने की जेल हो जाती है और उसके बाद मांग उठती रहती है कि मंदिर को रिस्टोर किया जाए। 1984 से विश्व हिंदू परिषद यानी वीएचपी और संघ परिवार और बाकी हिंदू नेशनलिस्ट एलिमेंट एक नेशन वाइड कैंपेन में एंगेज हो जाते हैं। ये कैंपेन है हिंदू टेम्पल्स को डिमोलिश करके मस्जिद बनाया गया है उनको दोबारा से क्लेम करने के लिए। gyanvapi masjid भी उनमें से एक है। 1991 में तीन लोकल हिंदुओं के द्वारा वाराणसी के सिविल कोर्ट में एक टाइटल डिस्प्यूट सूट फाइल किया जाता है कि पूरी जमीन हिंदू कम्युनिटी को सौंप दी जाए और वहां पे मंदिर का निर्माण हो सके। अंजुमन इस्लामिया मस्जिद कमेटी वो इसमें डिफेंडेंट थी और मीनवाइल 1992 में बाबरी मस्जिद के डिमोलिश से टेंशन काफी बढ़ जाती है और बीजेपी लीडर्स का सारा ध्यान बाबरी मस्जिद पे रहता है और विश्व हिंदू परिषद की मांग थी कि कुछ एक्शन ज्ञानवापी पे भी लिया जाए, बट ऐसा कुछ होता नहीं है। फिर वीएचपी लीडर्स ने जनता से आह्वान किया कि महाशिवरात्रि के दिन वहां आए और पूजा पाठ करें, लेकिन रिस्पांस बहुत ही पुअर था क्योंकि प्रशासन बहुत ही प्रोएक्टिव था उन दिनों। 1991 में काशी विश्वनाथ मंदिर के पुरोहितों के वंशजों ने वाराणसी सिविल कोर्ट में पिटीशन फाइल की थी। इस पिटीशन में यह कहा गया था कि मंदिर को लगभग 2000 साल पहले राजा विक्रमादित्य ने बनवाया था। 1669 में Aurangzeb ने इसे तोड़कर मस्जिद बनवाया। पिटीशन में यह भी कहा गया कि मस्जिद में मंदिर के अवशेषों का इस्तेमाल हुआ है, इसलिए ये जमीन हिंदू कम्युनिटी को वापस दी जाए। पिटीशन के मुताबिक केस में प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 लागू नहीं होता है क्योंकि मस्जिद को मंदिर के अवशेषों से बनाया गया था। 1998 में gyanvapi masjid की देखरेख करने वाली कमेटी अंजुमन इंतजामिया इसके खिलाफ इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंची। कमेटी ने कहा कि इस विवाद में कोई फैसला नहीं लिया जा सकता है क्योंकि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के तहत इसकी मनाही है। इसके बाद इलाहाबाद हाईकोर्ट ने स्टे लगा दिया। लेकिन 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि किसी भी सिविल या क्रिमिनल केसेस की कार्रवाई पर छह महीने से अधिक रोक नहीं हो सकती है। कुछ एक्सेप्शन केसेस में कार्रवाई पर स्टे छह महीने से अधिक हो सकता है, लेकिन इसके लिए कोर्ट को ऑर्डर करना होगा। और उसके बाद 2019 में वाराणसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में gyanvapi masjid प्रेमाइसेस के आर्कियोलॉजिकल सर्वे कराए जाने की मांग करते हुए पिटीशन फाइल किया गया। 2020 में अंजुमन इंतजामिया ने आर्कियोलॉजिकल सर्वे कराए जाने की पिटीशन का विरोध किया और फिर 18 अगस्त 2021 को पांच महिलाएं gyanvapi masjid प्रेमाइसेस में मां श्रृंगार गौरी, गणेश जी, हनुमान जी समेत परिसर में मौजूद बाकी देवी देवताओं की रोजाना पूजा की परमिशन मांगते हुए कोर्ट पहुंचती हैं। अभी यहाँ साल में एक बार ही पूजा होती है। 26 अप्रैल 2022 को वाराणसी सिविल कोर्ट ने gyanvapi masjid प्रेमाइसेस में श्रृंगार गौरी और बाकी देवी देवताओं के वेरिफिकेशन के लिए वीडियोग्राफी और सर्वे का ऑर्डर दिया था। और रिसेंटली अभी वाराणसी कोर्ट ने gyanvapi masjid प्रेमाइसेस के अंदर मां श्रृंगार गौरी की पूजा की पिटीशन की सुनवाई को मंजूरी दे दी है। कोर्ट ने इस पिटीशन को चैलेंज करने वाली अंजुमन इस्लामिया मस्जिद कमेटी के चैलेंज को खारिज कर दिया है। काशी विश्वनाथ मंदिर और gyanvapi masjid का यह विवाद सदियों पुराना है। 213 साल पहले इस विवाद को लेकर के पहली बार दंगे हुए थे। अब बात करते हैं the places of worship act की। ज्ञानव्यापी की पूरी बहस the places of worship act 1991 कानून के इर्द गिर्द टिकी हुई है। The places of worship act उपासना स्थल यानी वो जगह जहां पूजा होती है उसको बदले जाने से रोकता है। एक्ट के मुताबिक 15 अगस्त 1947 को उपासना स्थल जिस रिलीजियस फॉर्म में थे वो वैसे ही रहेंगे, यानी आजादी के वक्त अगर कोई मस्जिद थी तो उसे बदलकर मंदिर या चर्च या गुरुद्वारा नहीं किया जा सकता है। ये कानून 11 जुलाई 1991 को लागू किया गया। इसमें टोटल 8 सेक्शन है, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट चार बातें कुछ इस तरीके से हैं। सेक्शन 3 यहाँ पे कहता है 15 अगस्त 1947 के बाद रिलीजियस प्लेसेस में कोई बदलाव नहीं किया जा सकता है। रिलीजियस प्लेसेस को उसी रूप में रिजर्व किया जाएगा जिसमें वो 15 अगस्त 1947 को थे। अगर ये प्रूव भी हो जाता है कि प्रेजेंट रिलीजियस स्पॉट को हिस्ट्री में किसी दूसरे रिलीजियस जगह को तोड़ करके बनाया गया था तो भी उसको प्रेजेंट फॉर्म में बदला नहीं जा सकता। सेक्शन 4 क्लॉज 2 कहता है 15 अगस्त 1947 से पहले के विवाद पर कोई नया केस नहीं। 15 अगस्त 1947 को मौजूद किसी भी रिलीजियस प्लेस के रिलीजियस कैरेक्टर को बदलने के लिए किसी भी कोर्ट में पेंडिंग कोई भी मुकदमा या कानूनी कार्रवाई खत्म हो जाएगी और कोई नया केस या नया लीगल एक्शन शुरू नहीं किया जाएगा। अगर रिलीजियस प्लेस में बदलाव 15 अगस्त 1947 के बाद हुआ है तो ऐसे में लीगल एक्शन लिया जा सकता है। सेक्शन 5 कहता है राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद पर यह लागू नहीं होगा। सेक्शन 6 यहां पर यह कहता है 3 साल तक की सजा का प्रोविजन, और अगर कोई व्यक्ति इस एक्ट के सेक्शन 3 को वॉयलेट करता है तो उसे 3 साल तक की सजा और फाइन भरना पड़ सकता है। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।